Hello students, welcome to PVRstudy. तो बच्चों आ जाओ भैया, आपकी क्लास शुरू हो चुकी है और आज आपकी क्लास होगी जो क्लास नंबर उनतीस होगी, ट्वेंटी नाइन। तो आ गए सभी? देखो भाई ठंडी वंडी तेज़ हो चुकी है, नहाना वहाना बंद कर दो अब, समझ रहे हो ना। चलिए आज एक नया चैप्टर होगा जिसका नाम है लाभ हानि, profit and loss. अरे यार ये नहाना वाला तो मजाक में बोला, नहाना नहीं बंद करना, नहीं मलिच्छ बन जाओगे, लोग पास नहीं आएंगे, ठीक है ना। नहाना चाहिए ठंडी में भी, वैसे बोला मैं। अक्सर जब हम लोग इस दुनिया में हैं और कुछ भी चीज़ करते हैं तो उसमें अपना प्रॉफिट खोजते हैं कि भैया अगर कोई प्रॉफिट हो तभी तो हम ये काम करें, नहीं तो क्यों करें, है ना। आप पढ़ते क्यों हैं? पढ़ाई में भी प्रॉफिट है। अब भाई देखो पढ़ाई में प्रॉफिट क्या है कि पढ़ाई करने के बाद सबसे नंबर एक तो जो आजकल के हमारे युवाओं को दिखता है वो ये दिखता है कि नौकरी मिल जाएगी, नौकरी मिल जाएगी तो छोकरी मिल जाएगी। अब भाई जिसको छोकरी नहीं छोकरा मिल जाएगा, जो भी समझिए। पहला प्रॉफिट ये है, नौकरी मिल जाएगी। दूसरी बात प्रॉफिट ये होती है कि पढ़े लिखे अगर आप हैं तो ज़िंदगी में कोई भी काम करेंगे आपको आसानी होगी, कोई बिजनेस करेंगे, कोई कुछ भी करेंगे, नौकरी छोड़ दो, तो बहुत सारी प्रॉफिट है पढ़ाई में भी। <clears throat> तो उसी तरह से आज हम लोग बात करने वाले हैं ये लाभ और हानि का क्या मामला है। आ, कुछ भी चीज़ आप करोगे बिना लाभ के तो करोगे नहीं। जैसे अगर आपको नौकरी करना हो, बोला जाए कोई सैलरी नहीं मिलेगी, आपको फ्री में जॉब करना है तो आप नहीं करेंगे। लाभ अक्सर हम लोग कैसे कंपेयर करते हैं, देखिए अगर हम बिजनेस की बात करें, व्यापार की, अगर मान लीजिए कि हमने एक दुकान खोला है, दुकान मान लो हमने समोसे की दुकान खोला। अक्सर हमारे प्रधानमंत्री जी बोलते हैं, अभी आपने सुना होगा कुछ ये विवादित भी था, लोग प्रतिक्रिया भी दे रहे थे कि समोसा बेचना भी एक रोज़गार है, पकौड़ा बेचना भी रोज़गार है। तो मान लेते हैं कि हमने एक दुकान खोला, किसकी, समोसे की, और उसमें मैंने लगा दिया दस हज़ार रुपये बस, क्योंकि दस हज़ार रुपये जो है सरकार की कई सारी सरकारी स्कीमों के अंतर्गत इसके तहत मिलते हैं ना। और दस हज़ार रुपये मैंने लगा दिया। अब मैंने उसको बिजनेस को स्टार्ट कर दिया। अब भैया कुछ दिन बाद, मान लो दो तीन महीना बाद दस हज़ार रुपये आ गया समोसा पकौड़ा से मिला के, मतलब बचत आ गई। बाकी तो उसमें जो आलू लगी, मसाला लगा, आदमी लेबर का खर्चा लगा, तेल लगा, वो सब अलग। अगर दस हज़ार आ गया तीन महीना में, इसका मतलब हमारी पूंजी तो वापस आ गई जो मैंने लगाया था। हाँ, लेकिन मेहनत नहीं आई जो मैंने मेहनत साथ में किया था ना। लेकिन अब ये तो है नहीं कि भाई दो तीन महीने बाद दुकान बंद हो जाएगी, दुकान तो आगे चलती जाएगी। अब पता नहीं कब तक चलेगी, मुझे तो नहीं पता, लेकिन चलेगी। तो अगर आगे चल रही, इसका मतलब आगे जो मिल रहा है वो क्या है, प्रॉफिट है, वो लाभ हो रहा है, है ना। और इसको छोटे से ऐसे समझ लो, लाभ और हानि का, ये तो दुकान वाला थोड़ा सा लंबा हो गया, लेकिन हाँ वर्तमान सिचुएशन के आधार पे आपके समझने लायक है। बहुत ही अच्छे से समझना, फिर कभी भूलोगे नहीं आप। लाभ हानि प्रॉफिट लॉस कुछ भी नहीं जानते हो, टेंशन नहीं लेना।
जैसे मान लो कि हमने ये मार्कर पेन किसी से पच्चीस रुपए में ख़रीदा, किसी से नहीं, मान लो मैंने इसको दुकान से पच्चीस रुपए में ख़रीदा, वैसे ये पच्चीस रुपए की मिलती है, ठीक है। और हमारे एक दोस्त हैं, वो भी पढ़ाते हैं, सर हैं, वो अक्सर हमारी पेन उठा ले जाते हैं, मार्कर कभी मांग के ले जाते हैं, कभी वैसे ले जाते हैं, हम उनका ले जाते हैं। अब मान लो कि उनको हमने नहीं दिया, उनको हम बोल रहे हैं कि उनको पैसा लेंगे तभी देंगे, फ्री में नहीं देंगे, अब फ्री का ज़माना नहीं रहा। और इनको मैंने कितने का दिया, तीस रुपये का दिया। अब भाई इतने बेवकूफ़ तो हम हैं नहीं कि मार्केट से जाएंगे लाएंगे और फिर उसको उनको पच्चीस का ही दे देंगे, क्यों देंगे, है ना। तो तीस का दिया, मतलब मुझे क्या हुआ, लाभ हुआ कि हानि हुई, बताओ क्या हुआ, लाभ हुआ ना। कितना रुपया का हुआ, पाँच रुपया का लाभ हुआ। अब यहाँ पे समझो, जो हम मार्केट से पच्चीस का लाए थे ये है क्रय मूल्य। क्या है ये, क्रय मूल्य, जिसे कास्ट प्राइस कहा जाता है। और जितने में मैंने बेचा ये है विक्रय मूल्य। विक्रय मूल्य का मतलब होता है बच्चा एसपी। एसपी मतलब वो सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस नहीं, एसपी का मतलब होता है सेलिंग प्राइस। क्या होता है, सेलिंग प्राइस। मतलब जितने में मैंने बेचा वो क्या है, सेलिंग प्राइस एसपी है, जितने में खरीदा वो सीपी है, मतलब कॉस्ट प्राइस है। यहाँ पे आप समझ रहे हो कि नहीं? यहाँ पर आपको एक बात समझ में आई होगी कि क्रय मूल्य कम था, विक्रय मूल्य ज़्यादा, मतलब खरीदा कम में था बेचा ज़्यादा में, तो क्या हुआ, लाभ हुआ। पाँच रुपए का क्या हुआ, प्रॉफिट हुआ, जिसे आप कह सकते हो लाभ हुआ। लेकिन मान लो मेरे पास एक यहीं सूखी रूखी पेन रखी है, लाल वाली, ये ख़राब हो गई है, ठीक है, ये ख़राब हो गई, मैंने लिखा उखा बहुत दिन से पड़ी है, ये लिखते नहीं है। अब इसको हम गुरुजी को दे दें जुगाड़ से, उनको कहें भाई इसको ले लो, थोड़ा गड़बड़ है, और मैंने पच्चीस का लिया था और मैं इसको क्या करूँगा, आपको अट्ठारह रुपये का दे दूँगा, क्योंकि वो थोड़ी ख़राब भी हो गई है। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, ये हमारा कास्ट प्राइस सीपी तो है, ये एसपी है, लेकिन बाबू यहाँ पर हमारी हानि होगी सात रुपया की। बात समझ में आई ना, क्योंकि यहाँ पे सीपी ज़्यादा है, एसपी कम है, लेकिन यहाँ पे सीपी कम है, एसपी ज़्यादा है। समझ में आ रहा ना? जो लोग सिर्फ नाम लेने के लिए आए, कमेंट कर रहे हैं, डंडा किए, मेरा नाम लो, मेरा नाम लो, कौन सा आसमान में तीर मार लियो जो तुम्हारा नाम ले, बताओ। हाँ, पढ़ाई करो, नौकरी पा जाओगे, अच्छा रहेगा, नाम होगा, समझ रहे हो ना। चलो आगे बढ़े। और हाँ, एक बात और, पढ़ाई का मतलब सिर्फ नौकरी ही नहीं होता है, ज़िंदगी में और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, वहाँ भी इनका यूज होता है। तो पढ़ाई का कंपेयर सिर्फ नौकरी से नहीं होता है, नौकरी ही ज़िंदगी नहीं होती है, बहुत सारे और भी ऑप्शन हैं। लेकिन प्रेजेंट सिचुएशन जो है ना, अंग्रेज़ों द्वारा बनाई गई है ये, उन्होंने ही बनाया था गुलामी का सिस्टम, नौकर का। लोगों के दिल और दिमाग में बैठ गया है कि सरकारी नौकरी, सरकारी नौकरी, हाई नौकरी। बाकी बहुत सारे ऑप्शन हैं, आप कहोगे कौन से ऑप्शन हैं, आप कमेंट करना। अगर यूट्यूब पे देख रहे हो तो मैं बताऊंगा आपको, घर बैठे बहुत सारे काम आप कर सकते हो, चाहे आप लड़की हो या लड़का हो, कोई भी हो।
और वो मैंने किया है, स्टार्ट किया है, आपको दिख भी रहा है, हमारे साथ आप जुड़े भी हैं, है ना। हम कोई नौकरी नहीं करते हैं। क्रय मूल्य क्या होता है आपने समझ लिया, अभी अभी मैंने दिखाया ना। जिस मूल्य पर कोई वस्तु खरीदी जाती क्रय मूल्य होता है, जिसे सेलिंग प्राइस या सीपी कहा जाता है। हम्म, कॉस्ट प्राइस या सीपी कहा जाता है, सेलिंग प्राइस नहीं, ठीक है। जिस मूल्य पर कोई वस्तु खरीदी जाती है उसे क्रय मूल्य या कॉस्ट प्राइस कहा जाता है। जिस मूल्य पर कोई वस्तु बेची जाती है उसे एसपी या विक्रय मूल्य कहा जाता है। और लाभ, अगर क्रय मूल्य मतलब क्रय मूल्य मतलब सीपी और विक्रय मूल्य मतलब एसपी। बच्चा अगर एसपी ज़्यादा है, ये ज़्यादा है तो लाभ होगा, ठीक है। खरीदा गया मूल्य कम है, बेचा गया ज़्यादा है तो लाभ होगा। अगर किस्मत ही खराब है, खरीदा था ज़्यादा में बेचा है कम में, तो हानि होगी। जैसे देखो हमारे यहाँ 2016 में गन्ना बोया गया था, 17 में दो सौ पचासी रुपये कुंटल सरकार गन्ना का जो सरकारी रेट है वो लेती है। नहीं सॉरी, उस समय दो सौ पचासी नहीं, दो तीन सौ लगभग था, ठीक है, तीन सौ लगभग था। और हम लोगों ने क्या किया भैया, वहाँ तीन सौ का मतलब हमारे घर से काफ़ी लंबा ले जाना पड़ता है उसको, और फिर उसका भाड़ा किराया, रात भर जागना, इधर उधर का लफड़ा देखते हुए, वैसे जिसे कहते हैं बिचौलिया ना, लोग बिचौलियों को दे देते हैं, वैसे हम लोगों ने भी दे दिया, क्योंकि इतना बड़ा झंझट झेलने से अच्छा है। और हाँ इतना ही नहीं, वहाँ जाके फिर पर्ची बनती, फिर लाइन लगती, ट्रैक्टर ट्रालियों की लाइन लगी रहती है और बहुत कुछ करना पड़ता है। तो इसमें क्या होता है, हानि हुई और तब से हम लोगों ने गन्ना नहीं बोया। हाँ इसके पहले भी एक बार बोया गया था। तो इसमें मान लो लगभग हम लोगों का जो खर्चा हुआ था लगभग डेढ़ लाख हुआ था, लगभग डेढ़ लाख खर्चा हुआ था। और बेचने के बाद जो पैसा मिला था वो लगभग पंचानबे या नब्बे हज़ार तक मिला था बस, मतलब चालीस से पैंतालीस हज़ार का लॉस हुआ था। बाकी जो काम वाम किया गया, बाकी हम लोग मेहनत किए थे, वो सब अलग गया। हम्म, तो ये होता लाभ हानि, समझ गए ना। जैसे अभी मैंने पेन वाला तो दिखाया था एग्जाम्पल, आप समझ गए। तो भैया ये लाभ और हानि, क्रय मूल्य विक्रय मूल्य से आप परिचित हो गए। अब हम आगे बात करेंगे, आपसे लाभ प्रतिशत पूछा जाता है। लाभ प्रतिशत वो चीज़ तो हम लोग करेंगे। आप यहाँ पे एक चीज़ और भी सवाल कुछ सुन लीजिए और इनको करना, ठीक है। चलो सुनो, जैसे मान लेते हैं कि एक लड़का है जिसका नाम है मोहन। मोहन एक साइकिल, मोहन एक साइकिल तीन हजार रुपये में खरीदता है। कितने में? तीन हजार रुपये में खरीदता है। खरीद रहा मतलब ये कास्ट प्राइस है बच्चा, याद रखना। ये क्या है बाबू, ये सीपी है, ठीक है, तीन हजार सीपी है। और उस साइकिल को वो यूज करता है दो चार महीना और फिर मस्ती मस्ती में उसको बेच देता है। और बेचता कितने में है?
इकतीस सौ रुपये में बेचता है। तो जल्दी से कमेंट करके बताओ फटाफट, लाभ होगा या हानि होगी, और लाभ होगा तो कितना और हानि होगी तो कितनी। चलो जल्दी करो फटाफट। देखो सिंपल सा है, यहाँ पर लाभ बराबर हम लिखेंगे या फिर प्रॉफिट बराबर, इसे p से डिनोट करते हैं। प्रॉफिट बराबर क्या होता है, आ, देखो बच्चा, जितने में वो बेचा गया है उसमें से आप खरीदा वाला माल का कीमत घटाओगे तो S P minus C P, S P है इकतीस सौ, सी पी है तीन हज़ार, बराबर सौ रुपया, यानी उसको कितने का प्रॉफिट हुआ, सौ रुपया का। ठीक है, ये हो गया प्रॉफिट। इसके बाद इसी में आपसे पूछ लिया जाता है लाभ प्रतिशत। ठीक है, कितने प्रतिशत का लाभ हुआ। देखो लाभ हुआ वो तो ठीक है, लेकिन कितने परसेंटेज का लाभ हुआ अक्सर आपसे ये भी पूछ लिया जाता है, तो मैं आपको वो भी करवा देता हूँ। लाभ प्रतिशत बराबर, देखो मैं आगे बाद में करवाऊंगा, पहले इसको देख लो। लाभ प्रतिशत बराबर आ, लिखो भैया, लिखो लिखो लिखो, ये ऊपर कर लो। लाभ प्रतिशत बराबर लाभ गुणा हंड्रेड बटा क्रय मूल्य। ठीक है, यही सूत्र होता है ना, नहीं हाँ यही होता है, लाभ गुणा हंड्रेड बटा क्रय मूल्य। चलो इसको सौ से गुणा कर दो बच्चा, नीचे क्रय मूल्य मतलब सीपी, लाभ हुआ है उनको सौ का, और ये सौ खरीदा कितने में था, तीन हजार में खरीदा था ना भैया, क्यों बाबू तीन ही हजार में खरीदा था ना। देखो इसमें कैसे आएगा, दो जीरो काट दिया, ये सौ बटा तीन आ गया, ये भी कट गया, दस बटा तीन आया, भाग करोगे तीन त्रिक का नौ, हाँ फिर एक आएगा, ये तीन तीन लगभग three point three three percent का समथिंग आएगा। आप ट्राई करके देखो और फिर मुझे बताना। चलो जल्दी करो, आगे बढ़ते हैं। इसी में एक उदाहरण लगे हाथ और भी देख लीजिए, ध्यान दीजिए, समझने की कोशिश करिए प्यार से। देखो बच्चा क्या है अगला उदाहरण, समझना। ये तो एक एग्जाम्पल हो गया, अब इसमें थोड़ी सी मैं चेंजिंग करूंगा और फिर आप देखना, ये लाभ वाला हो गया। अगर कोई वस्तु महंगे में कोई खरीदता है और उसे सस्ते में बेचना पड़ता है, देखो कोई सस्ते में बेचेगा नहीं, उसको बेचना पड़ता है मजबूरी में, मजबूरी में बेचना पड़ता है। देखो कैसे, मैं आपको एक एग्जांपल बताऊं, आ, ये मैं रियल घटना बता रहा हूँ, सच पर आधारित है, हमारे घर की खुद ही है, क्योंकि हम एक किसान फैमिली से बिलोंग करते हैं। आ, अभी वर्ष 2018, 17-18 के लगभग में हमारे यहाँ पपीता बोया गया था, बहुत ढेर सारा, चूँकि हमारे यहाँ खेत है तो कुछ ना कुछ चीज़ हम लोग ट्राई करते रहते हैं, तो उसमें सुनाई पड़ा बहुत लाभ होता है। पपीता लगा दिया गया खूब लंबा सा, कुल लगभग 10-12 बीघा में। उसके बाद पपीते तो उसमें हो गए बड़े बड़े खूब, मतलब मेहनत किया गया, दवा ववा डाला गया, सब कुछ हुआ।
फिर उसको तोड़ा गया, तोड़ने के बाद आपको पता है ये कच्ची फसल है पपीता बोले तो, मतलब उसको तोड़ के आप रख नहीं सकते हो, हाँ दो महीना रखे रहो, चार महीना खराब हो जाएगा वो। उसके बाद उसको हमारे यहाँ जैसे होम टाउन सुल्तानपुर, वहाँ जल्दी बिकता नहीं है उतना ज़्यादा पपीता, मतलब लोग लेते हैं थोड़ा बहुत मंडियों में बिकता है, बहुत ज़्यादा बिकता नहीं। उसको लखनऊ के लिए रेडी किया गया कि लखनऊ मंडी जाएगा और पता नहीं कहाँ कहाँ, मुझे नहीं पता, पापा लोग गए थे, मैं तो गया नहीं था, सुना था बस मैं। उसके बाद फिर वहाँ पे क्या हुआ, रास्ते में गाड़ी वगैरह गड़बड़ हो गई, फिर उसके आगे वो गया ही नहीं, फिर वहाँ से वापस आ गया, फिर ला के वहाँ मंडी पे मतलब कूड़ा के भाव बेचा गया। उसमें भी क्या हुआ, हानि हुई। तो किस्मत ऐसी है ना कि अगर ऊँट पे बैठ के भी बाजार जाऊँ ना तो कुत्ता काट लेता तब भी, है ना। तो ये सब होता रहता है, फिलहाल ज़िंदगी है। हाँ, आगे मैं आपको कुछ बताने वाला ये है, मतलब क्या बताने वाले थे कि जैसे किसान, किसान एक गाय कितने में खरीदता भाई? किसान एक गाय पैंतीस सौ रुपया में खरीदता है। कितने में? पैंतीस सौ रुपया में। यानी खरीद रहा मतलब ये क्रय मूल्य है उसका, ये सीपी है, कास्ट प्राइस है पैंतीस सौ रुपये। और भैया घर में खाना पीना नहीं हट रहा है, चारा पानी नहीं हट रहा है, चूंकि इस समय किसानों की हालत देश में एकदम बर्बाद हो चुकी है, गड़बड़ हो चुकी है, लोग क्या कर रहे हैं आप देख ही रहे हो। बाकी तो सरकार हमारी न्यूज़ चैनल पे टीवी में बहुत बड़े बड़े वादे करती है, बहुत कुछ करके दिखा देती है, लेकिन वो किसान तक नहीं पहुंचता है। अब पता नहीं क्यों नहीं पहुंचता है। हालत देखना तो यूपी बिहार के किसान की देखो, है ना। तो किसान जो है पैंतीस सौ में खरीदा था, उसके बाद उस गाय को वो बेच दिया कितने में, विक्रय मूल्य वो बेच दिया तीन हजार रुपया में। अब ये बताओ किसान को कितना रुपए का लाभ हुआ या हानि हुई? भाई सिंपल सी बात है, खरीदा पैंतीस सौ में था, बेचा तीन हजार में है। अगर आपको गिनती के बारे में नॉलेज है तो ये ज़्यादा ये कम है, यानी यहाँ पे क्या हुआ, हानि हुई। तो हानि का जो सूत्र होता है वो होता बच्चा क्रय मूल्य, यानी C P minus S P, S P का मतलब विक्रय मूल्य, ठीक है। तो क्रय मूल्य खरीदा था पैंतीस सौ में, बेचा है तीन हजार में, मतलब उसे जो प्रॉफिट हुआ पाँच हजार रुपये का हुआ। कितने का हुआ है? फाइव थाउजेंड रुपीज़ का हुआ है। ओ कैसे? अरे इनमें से घटाओगे भाई साहब पाँच सौ रुपये आएगा, प्रॉफिट नहीं हुआ, हानि हुई है। क्या हुआ? हानि हुई है। अब हानि प्रतिशत क्या होगा? अगर कहा जाए उसे कितने प्रतिशत की हानि हुई तो क्या करोगे? देखो यहाँ पे समझ लो, जैसे अभी अभी आपने लाभ वाला किया था वैसे ये भी होता है। हानि प्रतिशत, हानि परसेंटेज बराबर होता है हानि इंटू हंड्रेड अपान क्रय मूल्य। क्रय मूल्य मतलब कास्ट प्राइस, जिसे सीपी बोलते हैं भैया। तो हानि कितने का हुई? पाँच सौ रुपये की हुई है।
और सौ रुपया ये सौ से गुणा होता है इसमें, क्रय मूल्य खरीदा कितने में था, पैंतीस सौ में, दो जीरो से दो जीरो काट दिया, इनको काट दो, पाँच एकम पाँच सौ आ गया, पाँच सते पैंतीस, इनको भाग करोगे सात से सौ में तो सात इक्कम सात, तीन बचेगा, हो जाएगा जीरो, हाँ ठीक है, सात चौक अट्ठाईस, और दशमलव लगाओगे, देखो सात इक्कम सात, सात चौक अट्ठाईस, दो बचेगा, आ, मतलब बीस हो जाएगा लगभग में दशमलव लगाने के बाद में, आ, फिर सात दूना चौदह, मतलब फोर्टीन पॉइंट टू परसेंट की लगभग क्या होगी, हानि होगी। समझ में आया ना? ये हल कर लेना, कैलकुलेशन में कहीं कोई मिस्टेक हो तो बता देना। तो साथियों आज आपका ये इंट्रोडक्शन का पार्ट हो गया एकदम स्टार्टिंग से, इसके आगे हम अगली क्लास में पढ़ेंगे, चूँकि आज की क्लास बहुत छोटी होगी, कुछ प्रॉब्लम है, इंटरनेट थोड़ा स्लो है, नहीं तो आपको टाइम से क्लास नहीं मिल पाएगी। मिलेंगे फिर अगली क्लास में। लेकिन हाँ एक और बात है कि आप लोग क्लास को पूरा एंड तक देखिए और हर एक क्लास को देखिए, और इस तरह की सारी क्लास को पाते रहने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, जिससे कि आप पढ़ते रहें। नंबर नोट कर लें, अगर आप इस क्लास को डेमो देख रहे हैं तो उस पर मैसेज करके कांटेक्ट करके आप पूरा कोर्स घर बैठे ले सकते हैं और आप आराम से सीख सकते हैं, प्यार से सीख सकते हैं, पूरी मैथ सीख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। ये नंबर नोट कर लो भैया, seven eight four three eight three two और ये ट्रिपल नाइन, ठीक है, अठहत्तर चार सौ अड़तीस बत्तीस नौ सौ निन्यानवे। इस पर ज्वाइन प्रीमियम कोष्टक में CTET लिख के भेज देना, इसके लिए आपको कुछ चार्ज पे करना पड़ सकता है। हाँ, अगर फ्री वाला देखना तो यूट्यूब पे सब्सक्राइब करिए, देखते रहिए बिल्कुल फ्री। बहुत बहुत धन्यवाद आपको, दिल से thank you. और हाँ, हमारे साथ बने रहिएगा ऐसे ही और पढ़ते रहिएगा।